ओके, तो गुड आफ्टरनून है, गुड मॉर्निंग तो आज छूट गई है क्योंकि हम ही हम आज पुणे से निकल रहे हैं। अभी डेढ़ बज रहा है। बाइक में दो मेजर इश्यूज़ तो नहीं थे, बहुत माइनर से इश्यूज़ थे। एक चेन टाइट करवानी थी और दूसरा था मुझे अपना साइलेंसर टाइट करवाना था, और उसको खोल के बंद करने में भैया जो टाइम लगा है, मतलब मैं करीबन इलेवन थर्टी पे आ गया था, लेकिन अभी डेढ़ बज रहा है। दो घंटे में ये दो छोटे से काम हुए हैं। हालांकि मुझे मालूम मेरा कोन सेट भी गया हुआ है, लेकिन अपन कोन सेट के साथ अभी ड्राइव राइड कर लेंगे जो भी है। और ठीक है, थोड़ा सा लेट हो गया निकलने में। मेरे को लग रहा था कि आज मैं आराम से भीमाशंकर करके और शायद त्र्यंबक भी पहुंच जाता, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि शायद मुझे भीमाशंकर में ही स्टे करना पड़ जाएगा। फ़िलहाल तो हम पुणे सिटी के ट्रैफिक से स्ट्रगल कर रहे हैं। और एक भाई मिला था योगेश सिंह, वाह यार क्या बंदा मिला। मतलब गाड़ी में ना हिमालयन में उसने इतने मॉडिफिकेशन करवा रखे थे, इतने मॉडिफिकेशन, मतलब आपका जो कहना चाहिए ना कि माइंडसेट है वो कब चेंज हो जाता है जब आप अलग अलग लोगों से मिलते हैं। हुआ क्या, ऐसे ही बैठे हुए बातचीत चल रही थी, उसने पूछा आपने गाड़ी कब ली? मैंने बोला अप्रैल two thousand sorry दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी में मैंने गाड़ी ली है। तो बोला कि अच्छा कितनी चल गई? तो मैंने बोला ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो गई है ऑफिशियली, और ऐसा मैंने उसको बताया। बोलता है मैंने अप्रैल दो हज़ार बाईस में ली है और मेरी गाड़ी अभी तक उन्नीस हज़ार चल गई है। मैंने कहा बाप रे बाप, भाई क्या करते हो, सिटी कम्यूट करते हो, क्या करते हो? बोलता है हर सैटरडे संडे मेरा टूर रहता है आसपास का, मैंने लद्दाख किया है, मैंने पता नहीं और नॉर्थ ईस्ट किया है, और मैंने ये भी किया है, मैंने वो भी किया। मैंने बाप रे बाप, तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मतलब अभी तो अपन ने कुछ भी अचीव नहीं किया है। सो बेसिकली अभी भी हम सीख रहे हैं। मैं बोलता हूँ हमेशा अपने आप को कि मैं जो हूँ एक एमेच्योर राइडर ही हूँ, और मतलब अभी भी मैं सीख रहा हूँ राइडिंग करना, सब चीज़ें करना। मतलब ऐसे ऐसे बंदे मिल जाते हैं। खैर उसे मिलके बहुत अच्छा लगा, एकदम रोडीज़ वाली फीलिंग आई इसको देखकर। बहुत ही क्यूट बंदा था यार योगेश भाई। तो मैं इंस्टाग्राम पर ढूंढने की कोशिश करेंगे, इतनी सारी बातें हुई लेकिन इंस्टा आईडी नहीं ले पाए तुमसे। बताओ यार ये भी कोई बात है। खैर जो भी है जैसा भी है, मिलते हैं आपसे अब आगे रोड पर। फिलहाल तो ये पुणे का ट्रैफिक, इससे स्ट्रगल कर रहे हैं हम। चेन ल्यूप करना है, खाना खाना है, भूख लग रही है बहुत तेज, और फुर से उड़ पड़ी अपनी पारो अब। ओके, तो फाइनली एक छोटा सा यहाँ पर ब्रेक लिया मैंने, खाने का ब्रेक लिया और खाना खा लिया है, पेट भरा हो गया है। गर्मी बाप रे बाप, बहुत तेज़ गर्मी है यार, बहुत तेज़, लिटरली बहुत तेज़ गर्मी है। थोड़ा सा मैंने अपने सब खोल लिए हैं।
ये राइडिंग जैकेट अच्छी है, इसमें सब एयर वेंटिलेशन दिया हुआ है, तो उसको ओपन कर लो तो हवा लगना स्टार्ट हो जाती है। चलो फिर कार्रवाई को आगे बढ़ाएं और यहाँ से आगे निकला जाए अब। ओ हो हो हो, कल जितनी ठंडक थी आज उससे डबल गर्मी पड़ रही है। अभी तो पूरा विलेज विलेज रूट लग रहा है मेरे को आगे भी। गूगल तो मैंने फिर भी सेट किया हुआ है। ओ भाई साहब, अब अच्छा लगा थोड़ा सा, पेट में खाना गया है तो बातें भी अच्छी निकल रही हैं और साथ ही साथ नज़ारे तो हैं ही अच्छे, लेकिन गर्मी का कोई तोड़ नहीं था, उसका तोड़ भी मिल गया है कि खाना खा लो तो गर्मी थोड़ी कम लगेगी। अच्छा लग रहा है, अच्छा रिलैक्स फील कर रहा हूँ मैं। चलिए चला जाए अब यहाँ से। अपना जो डेस्टिनेशन दिखा रहा है चार बज के बाईस मिनट पहुँचूँगा, मतलब दो घंटे अभी भी दिखा रहा है, छप्पन किलोमीटर ही है, लेकिन गांव की रोड है इसलिए शायद यहाँ पर टाइम लग सकता है। गूगल को मैंने बिल्कुल भी बंद करने का भी सोचा नहीं है, क्योंकि आगे मुझे लग रहा है गांव के बीच में जाएगी तो अपन पूछते भी जाएंगे और गूगल का सहारा भी देते जाएंगे, दोनों बातें करते जाएंगे। चलो फिर नज़ारों का लुत्फ़ लेते चलो मेरे साथ, और बस इतना ही कहने के लिए है काफ़ी। और भाई साहब यहाँ से अब भीमा शंकर रह गया है केवल बाईस किलोमीटर्स और अभी बज रहे हैं साढ़े तीन। मुझे लगता है चार बजे तक मैं शायद पहुँच जाऊँगा, आधा घंटा और लगेगा। रोड बहुत शानदार थी अभी तक, सिंगल लेन थी लेकिन एक नंबर रोड थी यार, मज़ा आ गया। मैं क्रूजिंग शायद फोर्टी फिफ्टी के आसपास कर रहा था, उससे ज़्यादा नहीं कर रहा था। कर्व बहुत सारे थे और ये रोड तो और भी खास लग रही है क्योंकि इसमें जंगल ही जंगल दिखाई दे रहा है। वाह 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 वाह, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। तो अभी देखना, मैं सोच रहा हूँ कि आज भीमा शंकर में ही स्टे कर जाऊँगा क्या, और आज अगर भीमा शंकर स्टे करूँगा, कल त्र्यंबकेश्वर में करूँगा, परसों औरंगाबाद में करूँगा। इस तरीके से आ, मैं सोच रहा हूँ कि औरंगाबाद में अगर अजंता छूटता है तो छूट जाए, लेकिन जो मेन मेन इंपॉर्टेंट स्पॉट्स हैं वो सब अपने हो जाएं, वो ज़्यादा बेटर है। एक आध दो स्पॉट्स छूट भी जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फिर कभी आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ज़िंदगी बहुत बड़ी है, ऐसा मुझे लगता है पर्सनली। अगर आपके पास सपने हैं तो ज़िंदगी काफ़ी बड़ी है। लेकिन भाई साहब अभी तक तो बहुत अच्छी रोड थी, लेकिन एकदम से ना यहाँ पे हल्के हल्के झटके लगने स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन बढ़िया यार, कल मैंने गाड़ी चलाई, हवा नहीं भरवाई थी, मैंने सोचा था कि हवा कम है करके, और जब मैं आज सुबह पहुंचा हूं एक पेट्रोल पंप पे हवा भरवाने के लिए, हाँ आगे वाले टायर में इकतालीस निकली है और पीछे वाले टायर में पचास से ऊपर हवा थी। बोलते भैया कहाँ से भरवाई थी, मैंने कहा भरवाई तो है ही नहीं, वही तुम भरवाने आया हूँ। तो बोलते भैया रनिंग रखी होगी आपने ना, इसलिए आपकी हवा जो है वो बढ़ गई। मैंने कहा हवा बढ़ भी आती है क्या, बाहर से सोख लेती है क्या हवा?
पता नहीं जो भी है जैसा भी है, ये तो अपने को कुछ हजम नहीं हुआ। हालांकि मैंने पढ़ा ज़रूर है कि ऐसा होता है, बट देखने को आज मिल गया। अब यहाँ से मुझे लगता है थोड़ा सा स्पीड डाउन हो जाएगा अपना, क्योंकि यहाँ से रोड थोड़ी सी आप देख रहे हो ना कैसी कैसी हो रही है, इसीलिए तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम आराम से भी जाएंगे तो पहुँच ही जाएंगे आज। चलो मिलता हूँ आपसे भीमाशंकर पे।
तो फाइनली मैं आ गया हूँ भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग, और मुझे भी नहीं मालूम है कि ये कौन सा ज्योतिर्लिंग है मेरा, मतलब पर्सनल I think शायद छठवां या सातवां ज्योतिर्लिंग है, पर मैं कभी इस आ, मन से नहीं गया कि मेरे को इतने कंप्लीट करने हैं या नहीं करने हैं। बस मैं आ गया, बाबा ने बुलाया और अपन आ गए, क्योंकि अपन महादेव के भक्त हैं। ये पीछे ज्योतिर्लिंग है, यहाँ पर एंट्री भी है और बड़े आसानी से यहाँ पे आपको दर्शन हो जाएंगे। मुझे लगता है शायद पंद्रह से बीस मिनट लगेगा आपको टोटल। जूते चप्पल जो है आप एंट्रेंस जब होता है वहीं पर उतार दीजिए, तो आपको जूते चप्पल रखने की कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। और अल्टीमेट यार, मुझे लगता है कि भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग की जो लोकेशन है वो बहुत अल्टीमेट है। मतलब मैंने सोमनाथ भी किया है और महाकालेश्वर भी किया है, देवघर भी किया है, लेकिन इसकी लोकेशन एक अलग ही है। पहाड़ों के बीच में नीचे जो है वैली में बसा हुआ है, तो बहुत ही अच्छा लगा। अब यहाँ से निकलने का वक्त आ गया है। मिल अब मैं सोच रहा हूँ कि आज यहाँ रुकूँ या नासिक चले जाऊँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा। फिलहाल तो बारिश हो गई है हल्की हल्की सी और थोड़ी थोड़ी बूंदें पड़ रही हैं मेरे ऊपर, मज़ा आ गया। लेकिन अभी जो है मैं सोच रहा हूँ यहाँ से पहले निकलते हैं, देखते हैं अगर मूड बनेगा तो रास्ते में कहीं रुक जाएंगे, वरना अपन नासिक की तरफ कंटिन्यू करते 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 आज अपन नासिक पहुंच जाएंगे तो पहुंच जाएंगे, नहीं पहुंचेंगे तो बीच में रुक जाएंगे। चलो मिलता हूँ मैं आपसे आगे। तो बेसिकली मैं अभी आ गया हूँ पार्किंग पे। ये छोटी सी पार्किंग है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ कुछ टू व्हीलर्स खड़े हुए हैं, मंदिर के जस्ट पास में है। यहाँ पर आप पार्किंग करेंगे और उधर से थोड़ा सा आपको सौ मीटर चल के आना पड़ेगा, सिर्फ हंड्रेड मीटर डिस्टेंस है। नीचे आइए, दर्शन करके वापस आइए। पार्किंग में गाड़ी यहाँ पर खड़ी रह सकती है। दर्शन हो गए, हल्की हल्की बारिश हो रही है। मैं सोच रहा हूँ कि अभी भी क्या कर रहे हैं आगे नहीं पता है। फिलहाल मैं यहाँ से निकलने की कोशिश करता हूँ, अगर मुझे लगेगा बीच में कहीं रुकना होगा तो आज यहीं स्टे मार जाएंगे, नहीं तो फिर नासिक पहुँच जाएंगे आज। जैसा भी होगा आपको अपडेट करते रहेंगे। मिलते हैं आपसे अब वापस रोड पर।
मज़ा आ गया यार, क्या स्लोप था, क्या ढलान थी, एक नंबर मज़ा आ गया, एक नंबर यार। अल्टीमेट अल्टीमेट एक्सपीरियंस, अल्टीमेट पहाड़, अल्टीमेट वादियाँ, बहुत खूबसूरत। हैंडल वॉबलिंग करता हुआ और हमारी थोड़ी थोड़ी फटते हुए। <laughs> खैर जो भी है, पहाड़ देखो क्या खूबसूरत पहाड़ है, एक नंबर पहाड़ है, मस्त यार, अल्टीमेट। सनसेट होने को है, शाम के पाँच चालीस हो रहे हैं, मंचर पहुंचना है हमें। मंचर से बता रहे हैं कि एक सौ अड़तालीस किलोमीटर नासिक है। सामने पहाड़ क्या खूबसूरत लग रहे हैं, नज़ारे एक नंबर, माहौल एक नंबर, रफ्तार एक नंबर, रोड एक नंबर, सब कुछ है एक नंबर मेरे भाई, मज़ा आ गया, मज़ा।
ऐसी किसी गांव में, किसी कस्बे में मुझे एक दो दिन रहने का बड़ा मन है कि आऊँ, रुकूँ और फिर चले जाऊँ, इस टाइप से। चलो देखेंगे कभी फ्यूचर में कब ऐसी परमिशन मिलती है अपने को। फाइनली पकड़ लिया है हाईवे। ये मंचर से कुछ पाँच किलोमीटर पहले अपने को मिल गया हाईवे, और ये हाईवे जा रहा है सीधे नासिक की तरफ। अब यहाँ से नासिक दूर नहीं। बहुत अच्छा डिसीजन रहा, मतलब मैंने सोचा नहीं था कि मैं एक बजे निकलूँगा पुणे से और दर्शन करके और मैं आज नासिक पहुँच जाऊँगा। मुझे लग रहा था कि यार मतलब बहुत डाइसी हो गया था बीच में, तो अरे कि मतलब लेट हो गया, ये हो गया, वो हो गया। फिर दिमाग जो मेरा दौड़ा तो मैंने पकड़ा घोड़ा और अभी अपन चले आ रहे हैं नासिक की तरफ। बहुत अच्छे से दर्शन भी हो गए, मस्त हो गया सब कुछ कार्यक्रम, और खाना वाना भी अच्छे से हो गया। अभी मस्त ठंडी हवा लग रही है और आगे जाके मैं सोच रहा हूँ ग्लव्स पहन लूँ, बस रख के एक कहीं पर चाय ब्रेक लूँगा थोड़ा सा, और शाम हो जाए ना, अभी साढ़े छः हो रहा है, लगभग लगभग सात बजे के आसपास एक ब्रेक बनता है चाय का, फिर अपन उसके बाद दोबारा रूट पकड़ लेंगे। अपने को नासिक नहीं आना है, अपने को नासिक होते हुए त्र्यंबकेश्वर जाना है एक्चुअली। तो मैं आज कोशिश कर रहा हूँ कि त्र्यंबकेश्वर ही पहुँच जाऊँ, वहाँ पे स्टे कर जाऊँ, आज रात में स्टे कर जाऊँगा, कल सुबह दर्शन आएंगे, कल अपन त्र्यंबकेश्वर से निकल कर औरंगाबाद पहुँच जाएंगे। इस टाइप से मेरा कुछ प्लान अभी चल रहा है, क्योंकि मेरा ये एक दिन बफर लेके चल रहा हूँ और ग्यारह तारीख तक मैं जबलपुर पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ कि ग्यारह तारीख को भी अगर जबलपुर टच कर देता हूँ तो बहुत अच्छी बात होगी। बहुत बढ़िया हाईवे, एक नंबर हाईवे चले आ रहा है एटी की स्पीड पे। फ्यूल अभी पूरा भरा हुआ है, मेरे ख्याल से हाफ आ गया है, बट ठीक है चलेगा। अगर ये रोड ऐसा ही है तो तो फिर अपन तहलका मचा देंगे, और अगर रोड इससे भी क्या होगा यार, टू लेन होगा ना। औरंगाबाद जालना वाला जो रूट था, औरंगाबाद अहमदनगर वाला जो रूट था, उससे तो मेरे ख्याल से कुछ बुरा हो नहीं सकता, तो बेटर है। चलो फिर आगे मिलते हैं आपसे टी ब्रेक पर। तो फाइनली एक छोटा सा ब्रेक लिया, छोटा सा मतलब मेरे को लगता है आधे घंटे का ब्रेक ले लिया मैंने गलती से, बहुत लंबा ब्रेक हो गया है। चाय पी है बस, और एक छोटा सा केक का टुकड़ा खाया, केक मतलब कि फ्रूट केक। और गाड़ी की लाइट साफ कर दी है दोनों ही, बढ़िया चमक रही है अब। और नासिक से पैंतालीस किलोमीटर पहले बारिश हुई है खूब तेज, ज़रा से बचे हैं हम बारिश से भीगते हुए, क्योंकि इस बार अपन रेन केयर गहरी बिल्कुल भी नहीं कर पाए हैं। और आज देखिए बारिश ही बारिश। भाई कहीं भी निकलो वेदर फॉरकास्ट पहले चेक कर लो, मुझे ये लगता है। अभी तो मेरे को फ्यूल भी लेना पड़ेगा क्योंकि रिज़र्व लग चुकी है ऑलमोस्ट। अभी चार लीटर और बचा होगा, तीन से चार लीटर। साढ़े आठ बज रहा है वैसे तो, पर यहाँ पर बारिश बहुत तेज़ हुई है। ताज़ा मौसम का अपडेट ये है। बाकी रोड एक नंबर है, फोर लेन है। अगर आप पुणे से या भीमाशंकर से नासिक आ रहे हो ना, ये रोड दिन में करो, पता है बहुत ही सीनिक व्यू था यार, बहुत ही सीनिक व्यू। मैंने बहुत पहले किया था नासिक से पूना, कार से किया था, और तब भी हल्की हल्की बारिश थी। लेकिन दिन में करोगे ना, आपको जो पहाड़ दिखेंगे ना, अल्टीमेट अल्टीमेट पहाड़ पहाड़ वाले व्यूज़ हैं यहाँ पर, अल्टीमेट। तो दिन में करो यार। मेरे को तो, तो क्या है, थोड़ा सा जल्दी निकलना चाहिए था, बस मैं यहाँ पर पहुँचने में देर कर गया। ओ ठीक है, बाकी तो मैं एक बार कर चुका तो उतना क्रेज़ कहना चाहिए, अब यही बोल सकता हूँ कि उतना क्रेज़ नहीं था <laughs> <laughs> बट मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। अभी तो मैं ठीक है सिक्सटी सेवेंटी की स्पीड पे मेंटेन कर रहा हूँ, आराम आराम से चल रहा हूँ। रात का वक्त है, थोड़ा सा अपन बहुत कॉशियसली ही राइड करते हैं वैसे तो, लेकिन एक नंबर है, एक नंबर। बस अब यहाँ से चालीस किलोमीटर नासिक है और वहाँ से शायद तीस किलोमीटर और पड़ेगा त्र्यंबकेश्वर, तो ऑलमोस्ट एक घंटा दो घंटे का डेढ़ घंटे का सफ़र और बचा अभी। फिर अभी जाके अभी होटल वोटल मैंने कुछ बुक नहीं किया है, वहीं जाके बात बात करेंगे। ऑनलाइन तो दिखा रहा था पर मैंने कहा कि अब अपन क्या है जाके वहाँ पे बार्गेनिंग करेंगे तो शायद थोड़ा सस्ता भी अपन को मिल जाएगा। अच्छा होटल लेकिन सस्ता होटल। चलो फिर मिलता हूँ आपसे आगे नासिक में। खाना खाने का सोच रहा हूँ कि नासिक से पहले या नासिक के बाद एक बार खाना खा लूँगा, ताकि रूम में जाके थोड़ा सा टाइम हो जाएगा तो खाना पच जाएगा और जाके सीधे सोऊंगा नहीं फिर। तो चलो मिलता हूँ आपसे आगे। और ये आ गया है नासिक, करेक्ट बज रहे हैं साढ़े नौ। अभी मैं जा रहा हूँ त्र्यंबकेश्वर रोड पर। त्र्यंबकेश्वर वाली रोड को मैंने पकड़ लिया है और अब उससे बस अपन थ्रू जा रहे हैं बहुत तेज़ी के साथ। तो मुझे लगता है कि यहाँ से तीस पैंतीस किलोमीटर दूर और है अभी त्र्यंबकेश्वर, और शायद मैं साढ़े नौ दस बज रहा है, दस साढ़े दस तक पहुँच जाना चाहिए मुझे ऐसा लगता है।
ओके, तो फाइनली मैं आ गया रूम पर और मैं इस समय रुका हुआ हूँ ओयो के होटल मिड टाउन। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो थी पार्किंग। यहाँ पर पार्किंग मिल गई मुझे, वो भी कवर्ड पार्किंग है, इसलिए मैंने ये होटल चूज़ किया है। तो बहुत बढ़िया लग रहा है, छोटा सा बेड है, छोटा सा कमरा है, छोटी सी ख्वाहिशें हैं जो पूरी हो गई हैं। त्र्यंबकेश्वर में आज अपन नाइट स्टे मारने वाले हैं। तो इसी के साथ आज का जो दिन है, आज का जो व्लॉग है वो यहीं पर एंड करते हैं। आज सुबह चले थे पूना से, पहुँचे भीमाशंकर, एक घंटे में दर्शन किए और भीमाशंकर से करेक्ट चार साढ़े चार घंटे के अंदर हम लोग पहुंच गए हैं त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर में अब सोने का वक्त आ गया। अभी मैंने दाल खिचड़ा खाया, बहुत ही अच्छा हल्का जो मिला मुझे खाने के लिए, सबसे बेस्ट चीज़ वही लगी। अब मैं थोड़ा सा चेंज करूँगा और उसके बाद नहाने जाऊँगा, फिर मैं सोने चले जाऊँगा। उसके बाद मिलता हूँ आपसे कल सुबह त्र्यंबकेश्वर में।
हर हर शंभु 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 महादेवा शंभु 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 महादेव हर शंभु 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 महादेवा शंभु शंभु।